प्रेगनेंसी में ऐसा देखा गया है कि पेट बहुत ज़्यादा फूलना, पेट के अंदर गैस होना या फिर पेट सख्त होना, टाइट होना, एक पेट के अंदर बुलबुले जैसा होना जो कि बिल्कुल ठीक नहीं होता है हमारे साथ। पूरी तरीके से हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है वो डिस्टर्ब चलता है। आप जो भी खाना खाती हैं वो समय से नहीं पचता है, फिर आपको अगला खाना खाने में बहुत देर लगता है, या यूँ भाषा में कही जाए तो आपका भूख जो है वो कम हो जाना या फिर किसी किसी महिला का भूख ज़्यादा हो जाना। ओवरऑल इन सारे पॉइंट्स के ऊपर मैं बात करूंगी। इस वीडियो में बताया जाएगा कि ये किस चीज़ का संकेत होता है। सो गाइस चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वेलकम, मेरा नाम है श्वेता और आप देख रहे हैं Prime Mom ब्लॉग। पहली बार अगर आए इस चैनल पे, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही साथ में वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। गाइज यहाँ हम बात करते हैं प्रेगनेंसी के दौरान बहुत सारी ये चीज़ें देखी जाती है, खासकर कब से देखी जाती है। अगर बात किया जाए तो प्रेगनेंसी के तीन महीना, एक से लेके तीन महीना के बीच में हम एक चीज़ एक्सपीरियंस करते हैं कि खाना नहीं पच रहा है टाइम से और पेट में सबसे ज़्यादा गैस हो रहा है। कुछ महिलाएं तो गैस की टैबलेट्स भी लेती हैं, क्योंकि जब आप डॉक्टर से बताती हैं कि आपको गैस की प्रॉब्लम बार-बार हो रही है, इस दौरान डॉक्टर देते हैं दवाइयाँ। वैसे मैं पर्सनली अगर बात किया जाए सजेस्ट करने की, तो वो मैं यही सजेस्ट करती हूँ कि कम से कम दवाइयाँ खाइए प्रेगनेंसी में। सिर्फ कैल्शियम और आयरन की ही दवाइयाँ लीजिए, फोलिक एसिड, जिंक वगैरह। इसके अलावा मैंने प्रेगनेंसी में गैस की दवाइयाँ भी नहीं खाई थी। क्यों नहीं खाई थी? क्योंकि मुझे ऐसा लगता था कि दवाइयों से दूर रखना है अपने बच्चे को, इसलिए इस तरह की आप भी सोच रख सकती हैं। देखना कहीं ना कहीं डॉक्टर्स आपकी ज़रूर तारीफ़ करेंगे। अब हम बात करते हैं कि ऐसा क्यों होता है हमारे साथ इतनी प्रॉब्लम। सीधी सी बात है, हमारे शरीर के अंदर एक प्रक्रिया चल रही होती है, बच्चे को बनाने वाली प्रक्रिया, बच्चे का बॉडी पार्ट्स, बॉडी स्ट्रक्चर, पूरी हड्डियों की जो बनावट होती है वो एक से तीन महीना के बीच में होने लगती है। तीन महीना के बाद जो है बच्चा, उसकी जो भी शरीर की बनावट है वो कंप्लीट हो चुकी है, लेकिन बच्चे का साइज़ बढ़ना, ग्रोथ बढ़ना, लंबाई चौड़ाई बढ़ना, शरीर के अंदर भी बहुत सारे ऑर्गन्स होते हैं, उन सब का टाइम टू टाइम डेवलप होना वो नहीं हुआ रहता, तो चौथे महीने बाद डेवलप होना ये सब स्टार्ट हो जाता है। सा, साथ ही साथ देखा गया है कि पेट के अंदर एक टाइटनेस सी रहना, ये तब होता है जब छठा या सातवां महीना स्टार्ट होता है, क्योंकि पेट बहुत ज़्यादा सख्त रहना, बच्चे का साइज़ बढ़ जाता है, पेट में बच्चे को मूव करने के लिए यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा हलचल करने के लिए जगह कम पड़ती है, तब पेट आपका टाइट होने लगता है, ये ऐसा आपको महसूस होता है। प्रेगनेंसी में इस तरह की प्रॉब्लम्स आना, यानी कि गैस बनना या फिर पेट में दर्द रहना या फिर कह सकते हैं कि डाइजेशन प्रॉपर वे में नहीं होना, यहाँ पे हार्ट में जलन, सीने में जलन की जो समस्या होती है, ये सब होना, ये सबसे बड़ी बात कि ये एक हेल्दी प्रेगनेंसी का साइन होता है और ये चीज़ें दिखाता है कि बच्चे की ग्रोथ बहुत अच्छे से हो रही है, तभी आपको ये सारी प्रॉब्लम टाइम टू टाइम देखने को मिल रही है। कुछ महिलाएं इन सारी प्रॉब्लम से अपने मन में एक चीज़ें सोचने लगती हैं कि मुझे इतनी प्रॉब्लम हो रही है प्रेगनेंसी में, क्या मेरा बच्चा है वो तो स्वस्थ होगा, कहीं ऐसा तो नहीं उसे भी कोई दिक्कत या कोई समस्या हो रही हो। तो मैं आपको यहाँ ये चीज़ बता दूँ कि प्रॉब्लम सिर्फ जो बच्चे की माँ होती है उनको होती है, उनके शरीर में हार्मोन्स की चेंजेस होती है, लेकिन रही बात आपके बच्चे की तो वो बिल्कुल हेल्दी होता है, हेल्दी वे में वो डेवलप कर रहा होता है, इसलिए इस बारे में आपको कुछ भी सोचने और घबराने की ज़रूरत नहीं है। I think guys इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सारे डाउट को क्लियर किया, जो टाइम टू टाइम आप अपनी प्रेगनेंसी के अंदर सोचते आ रही थी उन सारे पॉइंट्स को मैंने एक एक करके हाईलाइट किया और ये चीज़ें बताया कि ये घबराने की वजह नहीं है, ये एक हेल्दी प्रेगनेंसी की वजह होती है। Thanks for watching guys, मिलती हूँ आप सबसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.